पिछले एक तो दिन में एक भारती क्रिकेटर ने बड़ा ही कमाल का बयान शेयर किया जिसके बास से उन्होंने पूरे देश को एक और मौका दिया है बहुत ज़्यादा गर्व करने का उन पे और साथी साथ महिंदर सिंग धोनी पे मैं बात कर रहा हूँ मौमब सिराज की बेक स्टोरी क्या है ये तो सब जानते हैं उनका स्ट्रगल क्या रहा है किस तरीके से वोटके आए हैं उनके फादर ऑटो चलाते थे उनकी पूरी जो स्ट्रगल स्टोरी रही है वो तो लगपक सभी देशवासी जानते हूंगे इन फैक जब ऑस्चला के खिलाफ उन्होंने तेरा विकेट लिये थे और वो सबसे ज्यादा विकेट लेने आले पेसर बने थे उस सिरीज में इंडिया के लिए उसके बाद से फिर से उनकी जब स्टोरी कवर हुई थी तो जो गिने चुने लोग जिनको उनकी कहानी नहीं पत थी उनको फिर से पता चल गई थी बट अभी रिसेंटली जो मुहमद सिराज ने बयान शेयर किया वो फिर से आपको खड़ा कर देगा जहां पे भी हैं और आपको सेल्यूट करने पे उनको मजबूर कर देगा मुहमद सिराज ने बताया कि 2019 की IPL में जब वो RCB के लिए खे थे और वो जो सीजन था वो RCB के लिए भी बहुत खराब गया था क्योंकि वही सीजन है जिसमें RCB लगातार 6 मैच हार गई थी और लास्ट आई थी पॉइंट स्टेबिल पे तो उसी IPL में एक किस्ता ये हुआ था जब एक मैच में उन्हों सिराज बॉलिंग करा रहे थे और 2.2 ovar में लगभाक उन्होंने 36-38 रंदे दिये थे मातरे 2.2 ovar में मैं 2.2 ovar क्यों बल रहा हूं क्योंकि उस मैच में उन्होंने 2.2 ovar ही फेके थे क्योंकि जब वो 2.2 वर फेक चुके थे तो उन्होंने अपने स्पेल की दूसरी बीमर डाल दी थी जिसके बाद से विराट कोली को उनसे बॉल लेनी पड़ी और वो उस मैच में बॉलिंग नहीं कर पाए तो उन्होंने कहा कि बॉलिंग छोड़ दे वापस से उटो चलाने लग जा क्योंकि जैसा मैंने कहा उनके फादर उटो चलाते थे तो एक ताने के रूप में उनको ये कहा गया कि तुम भी जाके उटो चलाना शुरू कर दो बट उसके बाद जब उस दिन उनका होसला नहीं आ रहा और उसके आप लगातार परफॉर्म करते रहे और जब इंडियन टीम में वो सेलेक्ट हुए तो MS Dhoni ने उनसे एक बात कही कि दुनिया बोलती रहेगी दुनिया तम्हारी तप तारीफ करेगी जब तुम परफॉर्म करोगे चाहे आप जितने भी बड़े प्लेयर हो चाहे आप Legend क्यों ना और चाहे आप MS Dhoni क्यों ना हो चाहे आप detox कोली क्यों ना हो चाहे आप सचिन ते MS Dhoni बहुत भार अपने लिए भी कह चुके थे कि आपको लोग तभी सर पर उठाएंगे जब आप वर्क करेंगे, जब आप कुछ अच्छा करेंगे, अगर आप परफॉर्म करेंगे, मैच में रन बनाएंगे तो लोग आपको सर पर बठा लेंगे, आप मैच जिताएंगे तो मुझे cricket छोड़ देना चाहिए या मैं cricket नहीं खेलूंगा तो तुम कभी cricket खेली नहीं पाओगे तो उन्हों ने उसे कहा कि तुम सुनो बट react मत करो सोचो मत सुनके निकाल दो दिमाग से क्योंकि हम सब जानते हैं कि किस तरीके से जो MS Dhoni का carrier रहा है जो खुद captain रहे हैं कितने अगर वो बहुत सारी achievements की वजह रहे हैं तो कई बार ऐसा हुआ है जब लोगों को उनसे जो expectation रही होंगी तो लोगों की तो expectation हमेशा positive रहेगी वो हमेशा चाहेंगा अगर इंडिया 500 match खे फुल्फिल नहीं होगी और जिस match में फुल्फिल नहीं होगी दुनिया आएगी और आपको गाली देना शुरू कर देगी और ये चीज सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा MS Dhoni को खुद face करनी पड़ी है शायद इसी लिए उन्होंने ये बास सिराज को समझाई रोगी क्योंकि MS Dhoni के career में जब कोई कप्तान रहे हैं और वो भी सबसे ज्यादा matches में कप्तान रहे हैं भारत के लिए इन दुनिया के लिए सबसे ज्यादा matchों में कप्तानी करी तो जाहिर सी बात है जब भी match हारी जब भी इंडिया टूर्णामेंट से बाहर हुई जब भी चीजे डिलीवर नहीं हो पाई जब भी और खासकर उनकी position ऐसी रही है जैसा मैं already कई वीडियो से बता चुका हूँ कि उनकी batting decide करती थी कि match का result क्या होगा उनके आखरी over में shots decide करते थे कि भाई इस 4-5 ball के बाद जब match खतम होगा लोग आके तारीफ करेंगे या गाली देंगे तो वो उस feeling को बहुत अच्छे से समस्ते थे इसलिए उन्होंने सिराज को बताया कि भाई दुनिया तो कहती रहेगी बढ़ आपको ये सोच के आगे बड़ोगे तो कभी आप जिंदगी में तरक्की नहीं कर पाऊगे इसलिए आप सुनो आप अपना काम करो सुनके भूल जाओ और उसके बाद ही सिराज ने और ज़्यादा effort करना start कर दिया उन्होंने दुनिया क्या कह रही है सब सोचना छोड़ दिया और उसके बाद उन्होंने टेस्स में क्या perform करा ये हम सभी जानते हैं और उसी का नतीजा है और ये बात अभी उन्होंने क्यों शेयर करी सिराज ने क्योंकि रीसेंट्ली लगपक 2-3, 2017 के करीब सिराज को मौका मिला था और उसके बाद अब जाके वो वन्डे में टीम के लिए लगपक फ्रंट लाइन बॉलर बन गए है और पूरी उमीद है कि आने वाले टाइम में सिराज शामी के साथ वो वन आफ दा जो मुख्य चेहरा है गेनवाजी के इस मौमद सिराज होंगे टेस्ट में वो अलेडी कहीं ना कहीं पूरी उमीद है कि आने वाले टाइम में वो मुख्य चेहरा होंगे आपका स्टोरी पे क्या कहना है अपना कमेंट बॉक्स में राय जरूर दीजेगा वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजेगा अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब करने बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद धन्यवाज